नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योति गुप्ता आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे अपने YouTube channel Future Goals में। तो आज मैं आप लोगों को समास पढ़ाने वाली हूँ। तो सबसे पहले जानेंगे कि समास किसे कहते हैं। तो समास किसे कहते हैं? समसनम समसनम समासः, समसनम समासः, अर्थात संक्षिप्तीकरण को समास कहते हैं। समास किसे कहते हैं? संक्षिप्तीकरण को समास कहते हैं। संक्षिप्तीकरण को समास कहते हैं। संक्षिप्तीकरण यानी कि संक्षेप में जो लिखा जाए उसे समास कहते हैं। समसनम समासः, संक्षिप्तीकरण को समास कहते हैं। जब दो या दो से अधिक पद आपस में मिलकर एक नया शब्द बनाते हैं, क्या बनाते हैं? नया शब्द बनाते हैं, तो उसमें की जो विभक्तियां होती हैं वो सभी लुप्त हो जाती हैं, तो उसे क्या कहते हैं? समास। जब जब दो या दो से अधिक पद, दो या दो से अधिक पद आपस में मिलकर, दो या दो से अधिक पद आपस में मिलकर क्या बनाते हैं? नया शब्द बनाते हैं। आपस में मिलकर नया शब्द बनाते हैं, शब्द बनाते हैं तो उसमें की बनाते हैं तो उसमें की क्या विभक्तियां जो होती हैं वो लुप्त हो जाती हैं। किसकी? शब्दों की विभक्तियां लुप्त हो जाती हैं, विभक्तियां लुप्त हो जाती हैं, वह क्या कहलाता है? समास कहलाता है। वह समास कहलाता है। विभक्तियां लुप्त हो जाती हैं, वह समास कहलाता है। तो समास किसे कहते हैं? जब दो या दो से अधिक पद आपस में मिलकर क्या करते हैं? दो या दो से अधिक पद आपस में मिलकर नया शब्द बनाते हैं, तो और उसमें की जो विभक्तियां होती हैं वो सभी क्या होती हैं? लुप्त हो जाती हैं, तो उसे क्या कहते हैं? समास कहते हैं। जैसे कि है दशरथस्य पुत्रः, दशरथस्य पुत्र। ये क्या है? दो पद हैं। क्या है दोनों? पद हैं। तो जब इसको समास बनाएँगे तो क्या होगा? इसकी जो विभक्तियाँ हैं, यानी कि दशरथस्य से क्या है? विभक्ति है। कौन सी विभक्ति है? षष्ठी विभक्ति एक वचन। तो इसमें कि जब हम विभक्तियाँ लुप्त हो जाएँगी, इसको एक शब्द में लिखेंगे तो होगा दशरथ पुत्र है, दशरथ पुत्र है। तो ये क्या बन गया हमारा? ये हमारा शब्द बन गया, यानी कि समास बन गया। ये क्या है? दशरथ से पुत्र है, ये विग्रह है। और दशरथ पुत्रा क्या है? समास। तो यहाँ पर दो पद हैं, दो हों या दो से अधिक पद हों और उसमें मतलब दो या दो से अधिक पद एक नया शब्द बनाते हैं और इसमें की जो विभक्तियाँ होती हैं वो सभी क्या होती हैं? लुप्त हो जाती हैं। तो वहाँ पर क्या होता है? वह समास कहलाता है। दशरथ से पुत्रा दो पद हैं, जब हम इसको मिला के लिखेंगे तो हो जाएगा दशरथ पुत्र, यानी कि एक नया शब्द बनता है। तो उस शब्द को क्या कहते हैं? समास कहते हैं। और पदों की जो विभक्तियां होती हैं वह सभी लुप्त हो जाती हैं। और विग्रह किसे कहते हैं? तो विग्रह होता है, विग्रह, विग्रह किसे कहते हैं? समास के अर्थ को, समास के अर्थ को जानने के लिए जब हम पदों को अलग-अलग क्रम में लिखते हैं तो उसे क्या कहते हैं? विग्रह कहते हैं। समास के अर्थ को जानने के लिए, समास के अर्थ को, समास के अर्थ को जानने के लिए, जानने के लिए जब हम पदों को, पदों को अलग-अलग करके लिखना या अलग-अलग करना क्या कहलाता है? विग्रह कहलाता है। तो विग्रह किसे कहते हैं? समास के अर्थ को जानने के लिए जब हम पदों को अलग-अलग लिखते हैं, अलग-अलग करके लिखते हैं तो वह विग्रह कहलाता है। जैसे कि है दशरथस्य पुत्र, यानी कि दशरथ पुत्र है। तो दशरथ पुत्र क्या है? समास है। तो इसका अर्थ जानने के लिए हम क्या करेंगे? इसका विग्रह करेंगे। तो अर्थ इसका क्या होगा? दशरथ पुत्र, यानी कि दशरथ का पुत्र। तो ये क्या है? समास है, दशरथ पुत्र। और इसका जब हम विग्रह करेंगे यानी कि इसके अर्थ को जानने के लिए, तो दशरथ पुत्र यानी कि दशरथ का पुत्र, तो विग्रह में हम क्या लिखेंगे? दशरथस्य पुत्रः, दशरथस्य पुत्र यानी कि दशरथ का पुत्र, दशरथ पुत्रः, दश दशरथस्य पुत्र यानी कि दशरथ का पुत्र, ये विग्रह है। और दशरथ पुत्र क्या है? समास है। तो समास किसे कहते हैं? समसनम समास है, अर्थात संक्षिप्तीकरण को समास कहते हैं। जब दो या दो से अधिक पद आपस में मिलकर एक नया शब्द बनाते हैं और उसमें की विभक्तियां जो होती हैं वो लुप्त हो जाती हैं तो वह समास कहलाता है।
विग्रह किसे कहते हैं? तो समास के अर्थ को जानने के लिए जब पदों को अलग अलग करके लिखा जाता है, उसे विग्रह कहते हैं। दशरथ पुत्रा क्या है? समास है और दशरथ से पुत्रा विग्रह है। अब हम आगे पढ़ेंगे कि समास के कितने भेद होते हैं और कौन-कौन से भेद होते हैं। समास के भेद, तो समास कितने प्रकार के होते हैं? समास छह प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? समास छह प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? अव्ययीभाव समास, अव्ययीभाव समास पहला समास है हमारा अव्ययीभाव समास, दूसरा है तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव समास, दूसरा है तत्पुरुष समास और तीसरा है अव्ययीभाव तत्पुरुष कर्मधारय, कर्मधारय समास, कर्मधारय समास और चौथा समास है द्विगु समास, द्विगु समास। इसके बाद अगला समास है बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास। अगला है द्वंद्व समास, द्वंद्व समास। तो समास के कितने भेद होते हैं? समास के छह भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास और द्वंद्व समास। तो ये है समास की परिभाषा और समास के भेद। तो समास किसे कहते हैं? समसनम समास है, अर्थात जब दो या दो से अधिक पद आपस में मिलकर एक नया शब्द बनाते हैं तो उसमें की विभक्तियाँ लुप्त हो जाती हैं, तो वह क्या कहलाता है? समास कहलाता है। अर्थात संक्षिप्तीकरण को भी समास कहते हैं। अनेक पदों का एक पद हो जाना समास कहलाता है। और विग्रह किसे कहते हैं? समास के अर्थ को जानने के लिए जब हम पदों को क्या करते हैं, अलग-अलग करते हैं, तो वह विग्रह कहलाता है। समास के अर्थ को जानने के लिए पदों को अलग-अलग करना विग्रह कहलाता है। इसके बाद आता है हमारा समास के भेद। तो समास के छह भेद होते हैं, यानी कि समास छह प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, उसके बाद है बहुव्रीहि समास और द्वंद्व समास। तो दोस्तों, यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।